नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। नवंबर के पहले दिन ही पॉल्यूशन ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। दूर तक फैली स्मॉग की घनी चादर और दम घोटू हवा ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। राजधानी Delhi में पॉल्यूशन का स्तर बेहद खतरनाक हो गया है। सबसे गंभीर हालात नरेला के हैं, जहां वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि air quality index 571 दर्ज किया गया है। वहीं आनंद विहार, नोएडा, गाजियाबाद में AQI 400 के पार जा चुका है। हालात ये हैं कि बढ़ते प्रदूषण के चलते ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान का तीसरा चरण लागू कर दिया गया है। बावजूद इसके प्रदूषण पर नियंत्रण बेअसर है। तो वहीं प्रदूषण से फिलहाल राहत की कोई उम्मीद भी नजर नहीं आती, बल्कि प्रदूषण आने वाले दिनों में और भी बढ़ने वाला है। सैटेलाइट डेटा के अनुसार अगले तीन हफ्तों तक हवा में और अधिक जहर घुल सकता है। इसके साथ ही पड़ोसी राज्यों में पराली जलाने के मामले में और अधिक इजाफा होगा और इसका सीधा असर Delhi एनसीआर की हवा पर पड़ेगा। सफर के मुताबिक हवाएं उत्तर पश्चिम की ओर चल रही हैं, जिसकी वजह से पराली का धुआं राजधानी Delhi में पहुंच रहा है। पराली के धुएं ने Delhi को 26% तक प्रभावित किया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के आंकड़ों के मुताबिक राजधानी के अधिकतर इलाकों का वायु गुणवत्ता सूचकांक 400 के पार दर्ज किया गया है, जो कि गंभीर श्रेणी में आता है। तो वहीं प्रदूषण बढ़ने की दो बड़ी वजह भी निकलकर सामने आ रही हैं। एक तो पराली जलाने की घटनाओं का बढ़ना, तो दूसरा गाड़ियों से निकलने वाला धुआं। ऐसे में Delhi को दम घोटू हवा से छुटकारा कब और कैसे मिल पाएगा, ये बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।